नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट लेकर हाजिर हुआ हूँ और आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज जिस सेक्टर के बारे में बात करूँगा उस सेक्टर में आज जिस तरीके से ग्रोथ है फ्यूचर में उसका ग्रोथ और भी कई गुना ज़्यादा बढ़ने वाला है। अभी ऐसे क्यों मैं बात बता रहा हूँ, सबसे पहले मैं सेक्टर के बारे में बात करूँ, सेक्टर का नाम है टायर। तो टायर इंडस्ट्रीज़ के बारे में आज बात करूंगा। देखिए टायर इंडस्ट्रीज़ इंडिया में बहुत सारे अलग-अलग कंपनीज का टायर आपको देखने को मिलेगा, जहाँ पे सबसे बड़े अगर market cap wise tyre company के नाम के बारे में बात करूँ तो वो है बालकिशन इंडस्ट्रीज। अभी देखिए MRF और बालकिशन इंडस्ट्रीज दोनों में हमेशा टक्कर रहता है, देखने को मिल ही जाते हैं। तो आज मैं ऐसी कंपनी के बारे में बात करूं जो फ्यूचर में एक MRF जैसे कंपनी बन सकते हैं। देखिए टायर इंडस्ट्रीज में आ, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होते हैं, चाहे आप किसी भी कंपनी का गाड़ी खरीदारी कर ले, किसी भी कंपनी के ऊपर टू व्हीलर से लेकर three wheelers, passenger vehicles, heavy vehicles, off road cars, off road गाड़ियाँ, कोई भी खरीदारी करे, टायर्स का डिमांड हमेशा रहेगा क्योंकि टायर्स के बिना कोई भी गाड़ी चलेंगे नहीं। तो टायर्स की जो डिमांड है वो सामने रखते हुए आपको टायर इंडस्ट्रीज के ऊपर ऑब्वियसली कुछ फोकस रखना होगा। तो मेरे पसंदीदा जो टायर कंपनी है जिसके बारे में मैं चर्चा करूंगा, उसके पास पर्सनली मैं बहुत पॉजिटिव हूँ। तो किस बेसिस में पॉजिटिव हूँ वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले एक डेटा अपडेट मैं आपके साथ शेयर करूंगा, जो डेटा अपडेट यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा। अब ध्यान से देखना क्या बताया जा रहा है। द इंडियन टायर मार्केट जो है वो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 192.3 मिलियन यूनिट बाय 2026। तो 192.3 मिलियन यूनिट बेचा जाएगा 2026 के अंदर अंदर। और ये भी ऐसा किया जा रहा है एक एक सी ए जी आर के परसेंटेज के हिसाब से 3.81% के आसपास ग्रोथ होने वाला है 2021 से लेकर 2026 तक। तो सोचिए टायर इंडस्ट्रीज में किस तरीके से रेवोल्यूशन ले आने वाला है, किस तरीके से ग्रोथ होने वाला है, आप खुद ही सोचिए। अभी इस टायर मैन्युफैक्चरिंग में एक सबसे पहले इंपॉर्टेंस पॉइंट मैं आपको बता दूं कि टायर में आप निवेश जब करने जाएंगे तो हमेशा आपको कुछ पॉइंट्स को ध्यान देना है, इसके बारे में आज यहाँ पे बात करूंगा। अगर मैं टायर इंडस्ट्रीज के बारे में बात करूँ तो सबसे बड़े जो कंपनी है जिसके बारे में मैं पहले बोल चुका हूँ, जिसका नाम है बालकिशन इंडस्ट्रीज, उसका मार्केट कैप के हिसाब से देखिए किस कंपनी के कितना प्राइस है वो इंपॉर्टेंस नहीं है। आपको ये देखना है कि सारे कंपनीज के मार्केट कैप कितना बड़ा है। आप MRF इंडिया के सेकेंड लार्जेस्ट कंपनी है मार्केट कैप वाइज, उसके बाद अपोलो टायर्स इसका थर्टी थाउजेंड करोड़ के आसपास मार्केट कैप है, उसके बाद है जेके टायर्स इसका टेन थाउजेंड करोड़ के आसपास है, और आज मैं आज जिसके बारे में बात करूंगा उसका नाम है सीएट टायर। और मुझे लगता है सीएट टायर एक दिन MRF जैसे कंपनी बन सकते हैं, मतलब MRF जैसे मार्केट कैप कंपनी बन सकते हैं। आज इसका मार्केट कैप दस हज़ार करोड़ है, तो सोचिए MRF का जो मार्केट कैप है पचपन हज़ार करोड़ के आसपास, तो सोचिए सीएट दस हज़ार करोड़ है, तो अगर पचपन हज़ार तक पहुँचे तो फाइव गुना आपको रिटर्न यहाँ पे जनरेट करके देंगे। तो बेसिकली मैं इस कंपनी के ऊपर क्यों बुलिश हूँ, मैं आप पूरा डिटेल्स आपके साथ शेयर करूँगा। तो सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट सीएट के ऊपर जाना चाहिए। तो देखिए, जो कंपनी सीएट कंपनी है, इंडिया के fourth largest tyre manufacturing company है। तो सबसे नंबर वन कौन है? सबसे नंबर वन है बालकृष्ण इंडस्ट्रीज, उसके बाद है MRF, उसके बाद अपोलो, उसके बाद है सीएट। तो सीएट के बारे में बात करूँ तो आप देख सकते हैं the company manufacturing tyre majorly for trucks and buses. तो ट्रक्स एंड बसेस के साथ साथ कंपनी देखिए also manufacture tyre two wheelers, three wheelers, passenger cars and farm equipment and light commercial vehicles. तो कंपनी किसी भी सेक्टर को नहीं छोड़ा टायर इंडस्ट्रीज में। इट हैज स्ट्रॉन्ग डोमेस्टिक जो persons with the network of 300 distributor network है। 3400 से भी ज़्यादा इसका डीलर्स है और पैंतीस सौ, पैंतीस हज़ार से भी ज़्यादा इसका सब डीलर है। तो सोचिए कंपनी कितना स्ट्रांग होता जा रहा है। और देखिए कंपनी ये भी बता रहा था company also operate over 300 exclusive outlet, मतलब कंपनी एक्सक्लूसिव कुछ आउटलेट ओपन करके रखा है, वो भी 3300 से भी ज़्यादा, और has person in over 400 multi brand outlet. तो बेसिकली कंपनी के जो मेजर कस्टमर है वो आप देखेंगे टाटा मोटर्स है, अशोक लेलैंड है, एस्कॉर्ट है, महिंद्रा है, होंडा है, रॉयल एनफील्ड, बजाज एंड साथ ही साथ आ, पी, आ, जो पियागो है। तो इस तरीके से कैटेगरीज कंपनी को सीएट क्या करते हैं, टायर को सप्लाई देते हैं। तो कंपनी की जो मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी है वो आप देखेंगे 350 मिलियन टायर्स का पर एन एनम, मतलब साल में 350 मिलियन से भी ज़्यादा टायर मैन्युफैक्चरिंग का कैपेसिटी है। तो हाई कैपेसिटी कंपनी ग्रोथ भी कर चुके हैं। कंपनी के जो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है overall 1900 S Q and during the one year, तो कंपनी 170 से भी ज़्यादा प्रोडक्ट को कंपनी लॉन्च लॉन्च कर चुके हैं। मतलब अलग अलग कैटेगरीज का टायर कंपनी 170 से भी ज़्यादा न्यू प्रोडक्ट लॉन्च कर चुके हैं। तो सोचिए कंपनी में किस तरीके से ग्रोथ है, ग्रोथ आपको यहाँ पे क्लियर कट देखने को मिला है। तो कंपनी की जो अनाउंसमेंट है आप देख सकते हैं, it is also undertaking company के कुछ एक्टिवेटेड कौन प्रोडक्ट है। कंपनी ये बता रहा है कि कंपनी खुद के जो कैपेक्स है वो 2.5 बिलियन का कैपेक्स यहाँ पे बढ़ाने वाला है। तो सोचिए कंपनी कहाँ से कहाँ तक जाने का चांसेस सोच रहा है। और कंपनी बता रहा है कि कंपनी के रेवेन्यू का ग्रोथ हो रहा है 14% के आसपास साल भर में, और एक ग्रोथ टोटली बताया जा रहा है कि जो नेट प्रॉफिट जो है 1.8 बिलियन के आसपास है, और वो भी एंड ऑफ 2023 में, और ग्रोथ बढ़ने वाले 158% फ्रॉम प्रीवियस ईयर। तो बेसिकली एक हाई लेवल का ग्रोथ यहाँ पे होने वाला है। कंपनी का आर ओ सी करंटली 5.3 है एंड सॉरी आर ओ ई 5.3 है एंड आर ओ सी 10.2 है। तो कोई ख़राब ही नहीं है, ठीक ठाक ही है देखा जाए तो। और कंपनी की जो कैपेक्स है वो भी अच्छा खासा यहाँ पे ग्रोथ हो रहा है। अभी financial डिटेल्स के बारे में चर्चा करूंगा, उससे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपके साथ शेयर करूंगा।
जैसे कंपनी के जो ग्रुप है आरपीजी ग्रुप के ही कंपनी है, सीएट आरपीजी ग्रुप के कंपनी है। सीएट के जो आरपीजी ग्रुप है उसकी एक बहुत बड़े बड़े कंपनी है, जैसे केईसी है, साथ ही साथ जेंसर है, साथ ही साथ लाइफ साइंस भी है, साथ ही साथ और भी देखिए अलग अलग कैटेगरीज के कंपनी इन आरपीजी ग्रुप के अंडर ही पड़ते हैं। तो आरपीजी ग्रुप के सबसे एक बड़े कंपनी जिसका नाम है सीएट। तो CEAT obviously one of India's leading tyre manufacturing company है। अभी चलो देख लेते हैं इस कंपनी का कितना ग्रोथ है। बेसिकली मैं कंपनी के अगर मैं ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करूँ तो मैं मुझे जो सबसे जो डेटा पहले लगा, जो सबसे जो बेस्ट डेटा मुझे लगा, कंपनी का कस्टमर बेस। देखिए कार इंडस्ट्रीज में कंपनी होंडा से लेकर होंडा से लेकर Mahindra, Maruti Suzuki, MG and Toyota, ये सारे प्रोडक्ट को कंपनी खुद के प्रोडक्ट को सेल करता है। बाइक के इंडस्ट्रीज में Royal Enfield, Bajaj, Hero, Honda, Yamaha, TVS. Scooter के इंडस्ट्रीज में हीरो हो गया, टीवीएस हो गया, Honda, Suzuki, Yamaha and Mahindra. तो कैटेगरीज वाइज देखा है तो कंपनी बहुत सारे कस्टमर को प्रोडक्ट सेल करते हैं। मैं मैं खुद ही देखता हूँ, जब मैं कोई भी रास्ते से कोई गाड़ी जाता है, मैं सबसे पहले उसका टायर को चेक करता हूँ कि वो कौन सा कंपनी का टायर यूज़ कर रहा है। तो मुझे ज़्यादा से ज़्यादा टायर्स कंपनी सीएट देखने को मिल जाते हैं। तो सीएट एक अलग लेवल का मार्केट कैप लेकर रखा है, अलग लेवल का मार्केट कैप्चर करके रखे हैं। तो कितना मार्केट कैप इसके पास है उसके बारे में बात करूँ, आप देख सकते हैं टायर मार्केट शेयर में श्रीलंका में 50 परसेंट मार्केट शेयर इसके पास है और टायर फॉर पैसेंजर व्हीकल्स के ऊपर 15 परसेंट का मार्केट शेयर है और बस एंड ट्रक्स के ऊपर 8 परसेंट मार्केट शेयर है, क्योंकि बस एंड ट्रक्स में उतना ज़्यादा मार्केट कैप नहीं होगा, क्योंकि जहाँ पे बालकिशन इंडस्ट्रीज और MRF जैसे मार्केट अच्छा खासा कैप्चर किया है। तो बेसिकली कंपनी के ऊपर कुछ हिडन पॉइंट्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा, वो आपको जरूर देखना चाहिए। वो हिडन पॉइंट्स क्या है वो आप देखेंगे तो कंपनी का पचपन हज़ार से भी ज़्यादा टच पॉइंट है और कंपनी के जो ग्रोथ है वो रेवेन्यूज का ग्रोथ ग्यारह हज़ार नौ सौ करोड़ के आसपास हो रहा है, ईबिटा मार्जिन चौदह के आसपास है। साथ ही साथ कंपनी के जो ग्रोथ है आप देखेंगे तो जो परमानेंट एम्प्लॉयज़ है 9500 से भी ज़्यादा है। डेप्थ ऑफ इक्विटी जो है वो पॉइंट फोर फोर जीरो के आसपास है, मतलब उतना ज़्यादा डेप्थ नहीं है। क्रेडिट रेटिंग जो है डबल ए के आसपास देखने को मिला। और कंपनी के देखिए जो कंपनी बता रहा है कि कंपनी इंडिया की एक लार्जेस्ट टायर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। अभी कंपनी के financial डिटेल्स के बारे में चर्चा करूंगा। देखिए मैं पहले बोल चुका हूँ कंपनी अभी भी दस हज़ार करोड़ के नीचे है, एक स्मॉल कैप टाइप कंपनी है। करंट प्राइस 2300 के आसपास है। पी रेशियो एकदम सस्ते में है, मतलब वैल्यूएशन एकदम सस्ते में है। तो वैल्यूएशन कितना सस्ता है वो मैं आपको बता दूं। कंपनी के देखिए पी रेशियो एक टाइम चला गया था 100 के आसपास और आज वो घट के कहाँ पे आ चुके हैं, 14 के आसपास। तो सोचिए कंपनी वही लेवल में आ चुके हैं जो कोविड में कोविड के लेवल में था। तो कोविड के लेवल में जो पी रेशियो था वही लेवल में आ चुके हैं, मतलब यहाँ से एक लंबा और धमाका जर्नी देखने को मिल सकता है। तो बेसिकली कंपनी के ऊपर जो ग्रोथ है वो मैं आपको बता दूं, कंपनी का valuation R O C R E positive देखने को मिला है। अभी कंपनी के जो करंट पी रेशियो है उसके हिसाब से कंपनी के पी रेशियो तो मतलब इंडस्ट्रीज पी रेशियो तो बहुत कम है, अच्छी बात है। कंपनी की जो बुक वैल्यू है उससे दोगुना ज़्यादा कंपनी का करंट प्राइस है, ये भी एक पॉजिटिव साइन माना जाता है।
और साथ ही साथ कंपनी के डेप्थ ऑफ इक्विटी ऑब्वियसली 0.50 के नीचे है, ठीक ठाक ही है। प्रमोटर के पास अच्छा खासा होल्डिंग्स है। अभी चलो कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में चर्चा कर लेता हूँ। उससे पहले कंपनी का बिजनेस कहाँ पे फैला कर रखा वो देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। इंडिया में कंपनी 81% बिजनेस कर रहा है और रेस्ट ऑफ वर्ल्ड में कंपनी 19% के आसपास बिजनेस कर रहा है। कंपनी ऑटो मोटिव जो टायर सेगमेंट में उसके 91% कंपनी का बिजनेस है और ट्यूब्स मैन्युफैक्चरिंग में कंपनी 6.58% का बिजनेस कर रहा है। गवर्नमेंट में 0.92% और सेल्स ऑफ स्क्रैप के ऊपर 0.54% के आसपास देखने को मिला। अभी बेसिकली कंपनीज के ऊपर जो ग्रोथ है वो आप देख सकते हैं आफ्टर मार्केट 53% एंड जो ओ ई एम एस है वो 28% के आसपास है एंड अदर्स के ऊपर 19% के आसपास देखने को मिला। ट्रक्स में, ट्रक्स एंड बसेस में 31% कंपनी टायर को बेचते हैं और टू व्हीलर्स इंडस्ट्रीज में 27% टायर बेचते हैं। पैसेंजर कैरियर जो कार है और व्हीकल्स है उसके ऊपर 20% टायर्स बेचते हैं। साथ ही साथ ऑफ हाईवे मतलब जो माइनिंग में यूज़ किया जाता है, रोड कंस्ट्रक्शन के ऊपर, साथ ही साथ देखें तो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन को, कंस्ट्रक्शन के ऊपर जो गाड़ियाँ यूज़ किया जाता है उसके लिए टायर कंपनी 15% बनाते हैं। उसके साथ साथ जो एल सी बी गाड़ियाँ है मतलब हाई ट्रक्स जैसे कंपनी है, सॉरी हाई ट्रक्स जो है, तो उस तरीके से कैटेगरीज में कंपनी 7% प्रोडक्ट को बेचते हैं। तो बेसिकली कंपनी के ऊपर जो डीपली जो स्टडी है वो मैं आपके साथ कर रहा हूँ क्योंकि आपको पता चले कि कंपनी में कितना ग्रोथ है। अभी देखिए कंपनी के सेल्स के बारे में बात करूँ, ईयर ऑफ ईयर बेसिस में कंपनी इस बार हाईएस्ट सेल्स जनरेट किया और एक्सपेंस को कंपनी मिटाने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट देखिए 120 करोड़ 10 साल पहले था, वो बढ़ के हो चुके 600 करोड़, मतलब कंपनी 6 गुना खुद के प्रॉफिट को ग्रोथ कर चुके हैं। तो 10 साल में 6 गुना मतलब सोचिए कंपनी अच्छा खासा एक ग्रोथेबल सिचुएशन में है। कंपनी के सेल्स ग्रोथ, प्रॉफिट ग्रोथ ठीक ठाक है, कंपनी को अच्छा खासा रिटर्न भी दिया और कंपनी के रिटर्न ऑफ इक्विटी भी अच्छा खासा है। अभी मज़ेदार बात आपको बता दूँ, कंपनी के रिजर्व बढ़ते चले गए और कंपनी का कर्जा पहले लास्ट टू क्वार्टर्स में, लास्ट टू इयर्स में कंपनी का कर्जा बहुत ज़्यादा था, इस बार थोड़ा सा कर्जे को कम किया। तो मुझे एक चीज़ सबसे पहले देखना है कि जितना कर्जा है क्या आप उस कर्जे को खुद के जेब से मिटा सकते हैं। खुद के जेब से मतलब कंपनी के हाथ में कितना कैश है, सिर्फ 59 करोड़ है। इसका मतलब कल ही अगर उसको कर्जा मिटाने के लिए बोला गया तो वो खुद के जेब के पैसे से नहीं मिटा पाएंगे, उसके लिए उसको रिजर्व नहीं तो फिक्स एसेट को बेचना पड़ेगा। तो कंपनी के इसलिए अच्छा खासा फिक्स्ड एसेट भी है। कंपनी खुद के बिजनेस के ऊपर साढ़े छः सौ करोड़ के ऊपर इन्वेस्टमेंट भी किया है, एक अच्छी बात है। दूसरी बात क्या है, कंपनी को कितना प्रोजेक्ट मिला। अगर प्रोजेक्ट के बारे में बात करें तो कंपनी के इस पर ट्रेड रिसीव हुआ करीबन 1200 करोड़ के आसपास। अभी मज़ेदार बात आपको बता दूं, कंपनी के कैश फ्लो कभी भी नेगेटिव नहीं दिखेगा। और कंपनी के बेस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो कंपनी की इस बार परचेजिंग जो है फिक्स्ड एसेट का वो करीबन साढ़े आठ सौ करोड़ के आसपास है। अभी चलो इन्वेस्टर के बारे में बात कर लेता हूँ। तो इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो देखिए प्रोमोटर के पास 47% होल्डिंग है, पहले भी था आज भी है। और म्यूचुअल फंड के पास 11% होल्डिंग पहले था, बीच में कम हो गए थे, फिर से वो 11% तक लेके आए। एफएस के पास 23% होल्डिंग था, वो आज 20% के आसपास है। कोई बात नहीं, हर कोई इंस्टीट्यूशन इस कंपनी को वो रहना चाहते हैं।
अभी इस कंपनी के ऊपर जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न है वो वो मैं आपको बता दूं, कंपनी जब लिस्टिंग हुआ था तब साल था 2000 सॉरी 1995। तो 1995 मतलब फाइव में कंपनी 1994 में कंपनी लिस्टिंग हुआ, तब इसका प्राइस था करीबन करीबन 63 रुपीज़ और वहाँ से बढ़ के कंपनी कहाँ तक जा चुके हैं, 2300 रुपीज़। तो कंपनी में जिस कोविड के बाद ग्रोथ तो हुआ, मतलब उस तरीके से हाई लेवल में ग्रोथ नहीं हुआ। अभी ऑटो इंडस्ट्रीज ग्रोथ हो रहा है तो उस बेसिस में इस कंपनी की ग्रोथ होना चांसेस रहेगा। देखिए दो हज़ार, अ, मतलब अठारह के बाद, अ, इस सेक्टर में अच्छा खासा डाउनफॉल देखने को मिला था। अ, उस सॉरी 2018 के बाद इस सेक्टर में अच्छा खासा डाउनफॉल देखने को मिला था। उसके बाद धीरे धीरे करके ग्रोथ हुई, क्योंकि कंपनी लॉन्ग टर्म विजन के ऊपर है, तो इसलिए मैं लॉन्ग टर्म के लिए जरूर सोचूंगा। बाकी आपके क्या राय है जरूर कमेंट्स करना। तो सीएट के ऊपर मैं पॉजिटिव हूँ, आपके क्या राय है जरूर कमेंट्स करके बता सकते हैं। अगर वीडियो में जानकारी अच्छा मिले, डीपली नॉलेज मिले तो जरूर एक लाइक कर देना और दोस्तों को, दोस्तों के साथ भी शेयर करना। और ये वीडियो टोटल एजुकेशन पर्पस में था, मैं आपको कोई भी बाय सेल का रिकमेंडेशन नहीं कर रहा हूँ। मेरे तरफ से सारे चीज़ एज ए सीखने के लिए होते हैं, कोई भी बाय सेल करने के लिए नहीं। आपको अगर काम करना है तो आपके SEBI registered एडवाइज़र के साथ बातचीत करके ही काम करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।